पुश्यू कप के सेमी फाइनल में न्यूजिलेंड से हाणने के बाद धोनी के सन्यास के चर्चाएं तेज होने लगी हैं। धोनी के सन्यास को लेकर भारते क्रिकेट टीम के कई दिगज भी अपनी राय दे रहे हैं। धोनी के फैंस भी धोनी को सन्यास ना लेने की सलहा लेते रहे हैं लेकिन अब उस्टेलिया के पूर दिगज कप्तान इस्टीव वो ने धोनी के सन्यास को लेकर अपनी राय रखी है इस्टीवो का मानना है कि उनके देश में बड़े सितारों को बाहर करने के लिए सरस्रेश चरण बद नीती है जबकि उप महादीप में एक बार खिलाडी महान दर्जा हासिल कर ले तो उसके लिए ऐसा करना मुश्किल हो जाता है दैसे इस्टीवो ने धोनी के उपर कहा कि यह दिल्चस्प है उस्टेलिया निश्चित रूप से ऐसा करता यह माइने नहीं रखता कि आप कौन हो क्योंकि आपको जाना ही होता है इस्टीवो ने कहा कि शायद उप महादीप में आपको ज्यादा स्वतंतरता मिलती है क्योंकि लगभग देड़ करोड लोग आपको फोलो कर रहे होते हैं फ्लारी व्यक्ति नहीं रहता वो महान बन जाते हैं भगवान की तरह इसके बाद बाहर होना मुश्किल हो जाता है जब लोग तुस निश्चित उम्र के हो जाते हैं तो यह काफी चुनोती पूर्ण बन जाता है महंदर सिंग धोनी का आप जिकर कर रहे हो वह अब महान खिलारी है जी बिलकुल महंदर सिंग धोनी भारते क्रिकेट टीम के एक महान खिलारी है और जिस तरह से महंदर सिंग धोनी के सन्यास लेने की चर्चाएं चल रही है अगर धोनी सन्यास ले लेते हैं तो यह भारते क्रिकेट टीम के लिए बड़ा जटका होगा विश्चुकप से जोड़ी तमाम खबरें हमने आप तक पहुचाई हैं इस पोर्ट से जोड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए हमारे वीडियो को लाइक करें नमस्कार जब तीन विकेट आपको दिख रहा है कि तीन विकेट गिर चुके हैं तब आपको अपने एक्सपिरियंस बैट्समेंट को भेरना चाहिए और दोनी भी रन आउट हो गए अगर वो रन आउट नहीं होते तो मेरा मन नहीं है कि 10 गेंटों में जब 25 रन या 24 रन चाहिए तो भी गिट सागा सकते तो और इंडिया को मेरा चिता सकते थे देखे सन्यास ने उनको तो तीसरे नमर पर आना चाहिए अगर नहीं खेला होता तो अब पता है कि कितने रन से या कितने गैप से हारते थे और मेरे सब से स्णिंटरेवनेटर चाहिए और अभी नहीं लेखे ना चुजू कर रितायरमेंट ब्हाम अब देजने थो और थर्टी एडियर्स ओल्ड हैं तो वो एक रीजन हो सकता है मुझे लगता है कि दोनी तो एक कीपर हैं वो अपने साथ नमर छे नमर पर खेलते हैं ठीक है चार नमर का बल्ले बाद जब तक फिट नहीं बैठेगा टीम अभी ऐसे ही परफॉम करेगी तो बहुत जंता को कुशी है को भूल लगी कर दो गई अगर अगर निकल जाएंगे तो लैकों जाएगा टीम के इंदर को मान तरकार बंदन है समझे स्वेता सिंग मैं हार की वज़ा उनको भी मानता हूं बहुत बड़ी वज़ा है और वो जम्मेदार स्वेता सिंग जो है आज तक चैनर पर आज तक चैनर की जो है एंकर है उन्होंने बोला था कि अगर मोदी जी इस मैच को जिताएंगे और बल्ड कप मोदी जी जित्वाकर लेकर आएंगे देखिए मेनेजमेंट की बजह है मेन बात है मेनेजमेंट अगर कोई जीत रहा है कोई अच्छा काम करें तो उसके साथ सेलफी लेते हैं सब कहते हम भी हैं हम भी है जैसे मोदी बिराट कोहली जब को एक कारण होता है तो सब पतली गल किया है पहले तो जनम दिन मनाते है और उसके बाद और लोगों को नी देखते हैं मादमी को भी देखना चाहिए अपने परिवार भी देखते है जब पसीन बहाते हैं देसं के साथ खड़ा होता है दुआएं खड़ी होती है अटाने कूंसे गली से निकलते हैं देकि टील म तो बड़े लगाते तो वह इस बात को जानते हैं कि मेरे पीछे और कोई बैट्समेन नहीं है जो बल्लेबाजी को कर सके रविंद्र जडेजा और महिंद्र सिंग धोनी दोनों को ही पताते कि रविंद्र जडेजा तो एक बार को बॉलर है अगर टीम इंडिया हार जाती है औ अठतर रण जो भी इनोंने बनाए अगर वो नहीं बनाते एक रहन भी तब उनको पर कोई दिक्कत नहीं आते क्योंकि वह बॉलर है पर महिंद्र सिंग धोनी ऐसा बैट्समेन और वर्ल्ट के बैस्ट फिनिश्यर में उनका नाम आता है महिंद्र सिंग दोनी का तो वह धीर क्योंकि नम्बर फोर पर मैंने जिए अगर आपके पहले थीन भेट्समेन ठीव से काम नहीं करते या निकल जाते किसी तरफ सोनी सबसे विक रहे हैं जो पूरी सीरीज में आप देख लो अपकर उब घुन्रायम उनका जो कोच है कभी यह लोग नई नई पंदे लेकर आ रहे हैं खीक है और हुष बंदे उनको एक्सपीरिनãy도 आ लेटर ओना इनको एक्सपीरिस हो सकता बना नेन現在 करना इसह आपने की सबूड कीई मिडल अड़र ने कोई रन नी बना रहा है मिडल ओर में 32 32 इस तरह से चल रहा है तो सबसे बड़ा इश्यू है कोच जो रविशास्त्री और बीसी ची आई जिनों ने ठीक धन से जो है यह डिसाइड नहीं कर पाई कि नंबर चार पर किसको खिलाना चाहिए मैं सबसे पहले बात कहूंगा कल मैं सोसल मीडिया पे एक न्यूस परा था धोनी के घर का सुरक्षा ब़ाया गया है विराट कोली के घर का सुरक्षा ब़ाया गया यह क्या चक्कर है अब ऐसा तो नहीं है किरिकट खतम हो गया और दोबरा खेल होगा यह वरल्ड कप होगा नहीं इतना सारा योगदान दिया है धोनी उसको पिछला नहीं देखेंगे इतने सारे योगदान को नहीं देखेंगे अब एक मैच हार गया तो उसके घर का सुरक्षा बराया गया सोसल मीडिया में इतना गालियां दिया जा रहा है तो ये क्या है ये हमारे देश के लोगों को मतलब सोचना चाहिए भाई क्यों ऐसा कर रहे है जब वो कोई खेल जीत के आता है लेकिन वो नहीं देखेगा अब एक खेल किसी कारण हार गया तो गालियां परेगा उसको उसके घर का ये सुरक्षा बराया जागा उनके जान को भी खत्रा होगा जी नहीं दोनी को सुन्यास नहीं लेना चाहिए दिन सब के बुरे होते हैं कल इंडिया का था और दोनी का भी बैड लगी था क्योंकि आज तक दोनी ने मैची जिता है इंडिया को मैची जिता है और दिन किसी का भी खराब जा सकता है तो ये उसके साथ जस्टिफिकेशन नहीं हो गई उसके टैलेंट के साथ शमी को हाँ जी मैं मानता हूं चाहल की जगा शमी को खिलाना चीए था क्योंकि कि कंडिशन वहां की ओवर कास्ती तो वहां पर बॉल स्विंग करती तो शमी शायद उनको दोसों के अंदर रिस्टिक कर देता न्यूजिलेंड को किसी को ऐसे बोल नहीं सकते कि कौन वजय है क्या है पहली बात तो देगो मैच है ठीक है क्रिकेट है उसमें कोई चीज फिक्स नहीं है कि तुम्हें कब तुम आउट हो जाओगे या फिर कितना खेल जाओगे कोई चीज नहीं फिक्स नहीं है तो ऐसे किसी को ब्लेम नहीं क तो इसके लिए किसी को ब्लेम नहीं कर सकते कि हाँ नहीं कोई कौन देखो अभी एक मैस से किसी को जज नहीं कर सकते न अच्छा धोनी को सन्यास क्यों लेना चाहिए धोनी धोनी के वज़े से ही तुम वहां तक पहुंचे थे जिसी साफ से विक्टेंग गिर चुकी थी जिसी साफ से लुग श्टार्टिंग में खेले हुए थे तो धुनी और जडे जाने अगर नहीं खेला होता तो अब पता है कि कि कितने रन से या कितने गैप से हारते थे धौनी रेटायर्मेंट नभी नहीं लेना चाहिए मेरे ख्लाइब मतलब अगला वर्ल्टक्प नहीं भी ख कर देगा वो तो है एक्सिदेंटली अब एक्सिदेंटी कहेंगे उसको की वो हिट हो गया अगर मालनी जे विकेट पे नहीं लगती बॉल तो दोनी अंदर ही होता और मेरे ख्याल से दोनी मैश निकाल लेता अगल और ऐसा होते रहता है आप टॉप ओडर देखेंगे तो स्ट कि थोड़ा ठेज खेलना चाहिए था था तो कुछ भी सब्सक्राइब दोनी को पांच ओबर तो टॉड़ा में कारड़ तो टॉप ओडर आ है इसके वाज़े से हम मैच में पादर आ है त्थिर भी हम मैज पास आकर और कुछ रोड़ा मैच के करीब आकर भी और हम हार के जो हम सायद मैच में आ सकते थे और मैच को जी सकते थे तो उन्हें पता है कि अगर लास्ट ओवर में भी कहीं 18 या 20 रहते हैं तो वो से खतम करने की काबिलियत रखते हैं महिंद सिंधोरी इसलिए वो बड़े हिट नहीं लगा रखे थे और दूसरी बात आप ने देखा विराट को लिगो definitely क्योंकि आपने उनका देखा कि उनमें attitude बहुत है आपने पिछले मैच में देखा कि चहल से जब एक चौका चूट गया तो उनका किस तरीके से किस तरीके की उनकी language थी एज़ा कि आप देखे रहें कि कहते हैं महमद शामी को नहीं खिला गया तो कहीं ना कहीं य पहली बार किसी मैच में बारिश नहीं आई है यह पिछ खराब हुई है कोई पहली बार नहीं हुआ ऐसा पहले भी कई मैचों में बारिश आई है और उसके बाद इंडिया टीम ने बैटिंग करी है और आप देखने की सारे मैच में हमारे सारे एक मैच में रहें नहीं नही तब आपको अपने एक्स्पिरियंस बैट्समेंट को भेरना चीए और दोनी भी रन आउट हो गए अगर वो रन आउट नहीं होते तो मेरा मनना यह है कि दस गेंदों में जब 25 रन या 24 रन चीए थे तो भी गिट सागा सकते तो और इंडिया को मैर चिता सकते थे